सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि phonepe से आप loan kaise le sakte hain. अगर आपको loan की ज़रूरत है तो आपको पता होना चाहिए कि phonepe se loan के लिए कैसे अप्लाई किया जाता है, क्या सब डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ता है, टोटल प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आपको loan की नीड है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, लेफ्ट साइड में आपको प्रोफाइल का आइकन दिख जाएगा, देख सकते हैं। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको बैंक अकाउंट का। तो इस पे क्लिक करके जो है आपको सबसे पहले एक बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है, कोई सा भी एक बैंक अकाउंट को ऐड करना है। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नीचे loan का, देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप loan पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है काफ़ी सारे loan ऑप्शन मिल जाता है, कार loan, होम loan, ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। लेकिन इसी तरीके से आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा loan रीपेमेंट, देख सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे जो है loan कंपनियों का नाम शो कर जाएगा, जो कि इतने सारे loan कंपनी जो है लिस्टिंग किया गया है, देख सकते हैं। काफ़ी सारे loan कंपनियों का नाम यहाँ पे शो कर जाता है। तो इन्हीं में से कुछ ऐसे कंपनी है जो मोस्ट पॉपुलर है और आप मोबाइल से ही loan ले सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं फिजिकल डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन खुद से आप अपने मोबाइल से ही loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है क्रेडिट बी। जैसे ही आप क्रेडिट बी सर्च करेंगे तो आपको क्रेडिट बी नाम का लोगो दिख जाएगा। तो आपको इसके लिए सबसे पहले करना क्या है, तो आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे वही चीज़ आपको सर्च करना है जो अभी आप phonepe में सर्च किए। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है क्रेडिट बी। जैसे ही आप क्रेडिट बी सर्च करेंगे यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख जाएगा, ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है, फिर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, इंग्लिश या हिंदी जो भी आप रखना चाहते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू, और जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे दिख जाएगा कि आपको कितने तक का loan मिल जाएगा और कितने प्रकार का loan प्रोवाइड करता है, यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। तो इसके बाद यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा log in sign up with mobile, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है कि किस मोबाइल नंबर से आप अकाउंट बनाना चाहते हैं, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, देख सकते हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाएगा, तो ओटीपी आपको डाल देना है। जैसे ओटीपी डाल देंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा और ओटीपी डाल कंफर्म कर देंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पे टर्म कंडीशन है इस पर टिक करना है और उसके बाद यहाँ पे I agree का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा, देख सकते हैं। तो आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ये ऑप्शनल है। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा no I don't have a referral code, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको पैन नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप देख सकते हैं पैन कार्ड your number. तो यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड का नंबर आपको फिलअप करना है और उसके बाद जो है नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको इनकम डिटेल्स डालने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप देख सकते हैं इनकम डिटेल्स। तो इनकम डिटेल्स में सबसे पहले एक ऑप्शन मिल जाएगा एम्प्लॉयमेंट टैब, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आप सैलरीड पर्सन है या आप सेल्फ एम्प्लॉय है, दोनों में से आप कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है मंथली इनकम, तो यहाँ पे आपको डालना है कि आपका महीने का इनकम क्या है, आपको अपना मंथली इनकम डालना है। और उसके बाद जो है नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको लोन अमाउंट जो है अप्रूव हो जाएगा, यानी कि आपका एलिजिबिलिटी शो हो जाएगा कि आपको कितने रुपये तक का लोन मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एलिजिबिलिटी शो हो चुका है कि हमको पच्चीस हज़ार रुपये तक लोन मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए आपको तीन स्टेप कंप्लीट करना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है, यानी ग्रीन टिक लग चुका है, आपका एलिजिबिलिटी चेक हो चुका है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं। बट इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू टू अप्लाई, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको सबसे पहले केवाईसी डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप देख सकते हैं केवाईसी डॉक्यूमेंट, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे देख सकते हैं केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपको जो है एड्रेस प्रूफ, पैन कार्ड और एक सेल्फी आपको जो है यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जो एड्रेस प्रूफ का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, Aadhaar e K Y C, physical K Y C. तो आपको यहाँ पे जो आधार ई के वाई सी का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और उसके बाद जो है आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है और जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे फिर टर्न ऑन पे क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से परमिशन दे देनी है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आधार जो है नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, सोलह डिजिट का आधार नंबर। तो यहाँ पे जो है आपको अपने आधार कार्ड का नंबर सोलह डिजिट का फिलअप करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे टिक करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा, और उस ओटीपी को डाल के कंफर्म कर देंगे तो आपका आधार ई केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको सीधे बैक आना है और बैक आने के बाद मैं आपको बता दूं, जैसे आप बैक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको जो है पैन कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं पैन कार्ड। तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है अपलोड फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन दिख जाता है। तो इस पर क्लिक करके जो है आपको सबसे पहले जो है अपना पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर लेना, नहीं तो आप जो है डायरेक्ट फोटो भी कैप्चर कर सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे सेल्फी का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपको यहाँ पे टेक सेल्फी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको जो है एक अच्छा सा सेल्फी कैप्चर कर लेना है लाइट में जा करके, जो कि देख सकते हैं आपके चेहरा पे मास्क किसी भी तरीके का नहीं होना चाहिए, चश्मा नहीं होना चाहिए, टोपी नहीं होना चाहिए, बस आपको सिंपल आपको जो है एक सेल्फी कैप्चर करना है और सेल्फी कैप्चर कर लेंगे। उसके बाद जो है आपका केवाईसी डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद जो है आपको जनरल इन्फॉर्मेशन फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें जो है आपको अपना जो है बैंक डिटेल आपको फिलअप करना है और उसके बाद जो है आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। और जैसे कि आप देख सकते हैं बैक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो है एलिजिबिलिटी चेक हो चुका है, केवाईसी अप्रूव हो जाएगा, तो यहाँ पे जो ग्रीन टिक लग जाएगा। प्रोफाइल डिटेल्स में जो है बैंक वगैरह डिटेल आप कंप्लीट करेंगे और रेफरेंस नंबर में जो है आपको बैंक अकाउंट नंबर मतलब लोन नंबर मिल जाएगा और आपके बैंक अकाउंट में जो है 24 घंटे के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा और कभी-कभी इंस्टेंट भी ट्रांसफर हो जाता है। तो आप कुछ इस तरीके से जो है phonepe ऐप के जरिए क्रेडिट बेस से लोन ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.